फ्रेंड्स, मैं Dr.SGoswami आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Dr.SGoswamiclasses में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक ऐसी वीडियो जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं एक ऑनलाइन कंपटीशन के बारे में, और ये SOCIAL MEDIA के द्वारा हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से कराया जा रहा है ये कंपटीशन, जो कि ALL INDIA LEVEL का कंपटीशन है। अगर जो आप इस कंपटीशन में भाग लेते हैं तो ये श्योरिटी है कि आपको इसके लिए एक प्राइज़ मिलना बिल्कुल निश्चित है। सबसे बड़ी बात तो ये कि जितने भी पार्टिसिपेंट्स होते हैं उनको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन ज़रूर मिलेगा। इसके साथ-साथ ही इस प्रतियोगिता में प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय आने वाले विद्यार्थियों के लिए अलग से जो प्राइजेज़ हैं उसको भी दिया जाएगा। अब मैं आपको बता देता हूं कि ये जो प्रतियोगिता है ये किस उपलक्ष्य में कराई जा रही है और क्या इस प्रतियोगिता में आपसे मतलब क्या कराया जाएगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि 23 अप्रैल 1564 में अंग्रेजी के प्रसिद्ध नाटककार और कवि विलियम शेक्सपियर का जन्म हुआ था। शेक्सपियर की अगर जो हम बात करें तो शेक्सपियर का अंग्रेजी में कोई सानी नहीं है। अंग्रेजी में जो स्थान शेक्सपियर को प्राप्त है, वास्तव में ऐसे स्थान तक पहुंच पाना बहुत ही कठिन होता है। शेक्सपियर ने 37 प्लेज लिखे, 154 शॉर्ट पोएम्स जिनको सोनेट्स कहा जाता है वो लिखी, और शेक्सपियर ने कभी भी इन चीज़ों पर घमंड नहीं किया और शेक्सपियर की लाइफ में बहुत सारे उतार चढ़ाव रहे दोस्तों। और इतना ही नहीं बल्कि शेक्सपियर तो ये कहते थे कि नाम में क्या रखा है, व्हाट इज़ इन नेम। तो ये बात शेक्सपियर ने इतनी बड़ी बात कही थी क्योंकि वो काम में विश्वास रखते थे, जिसे कहते हैं ना वर्क इज़ वर्शिप, कि कर्म ही पूजा होती है, उस पर विश्वास रखते थे। दोस्तों, हर वर्ष हम जो शेक्सपियर की जयंती और इनकी पुण्यतिथि को बहुत ही धूमधाम से सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन इस वर्ष लॉकडाउन के चलते हुए ये एक फिज़िकली जो प्रोग्राम था वो पॉसिबल नहीं हो पाया। तो मैंने सोचा कि कुछ ना कुछ ऐसा किया जाए शेक्सपियर की जन्म दिवस और पुण्यतिथि पर, जिससे हम इनके जन्म दिवस को भी अच्छी प्रकार से मना सकें, सेलिब्रेट कर सकें और इनके बारे में लोगों को अवेयर कर सकें। तो दोस्तों, इसी उपलक्ष्य में एक कंपटीशन कराया जा रहा है, तो मैं उसकी डिटेल आपको बता देता हूँ। दोस्तों, विलियम शेक्सपियर के जन्म दिवस एवं पुण्यतिथि के अवसर पर लॉकडाउन को ध्यान में रखते हुए राष्ट्रीय स्तर पर SOCIAL MEDIA के माध्यम से कराई जाएगी कला एवं कविता प्रतियोगिता। अंग्रेजी के प्रसिद्ध कवि नाटककार विलियम शेक्सपियर के जन्मदिन एवं पुण्यतिथि 23 अप्रैल। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, 23 अप्रैल को इनका जन्म होता है, जन्म हुआ था और 23 तारीख को ही, 23 अप्रैल को ही इनकी मृत्यु हुई थी। तो इनकी जन्मतिथि जो और इनकी जो डेथ एनिवर्सरी है, बर्थ एंड डेथ एनिवर्सरी दोनों एक ही दिन आती हैं। तो यहाँ पर जो Dr.SGoswamiclasses जैसे कि आप जानते हैं कि मैं ही हूं कि मेरे द्वारा एक राष्ट्रीय स्तर पर SOCIAL MEDIA के माध्यम से कला एवं कविता प्रतियोगिता का आयोजन कराया जा रहा है। इस प्रतियोगिता में किसी प्रकार की कोई बाउंडेशन नहीं है, ऑल ओवर इंडिया से कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है। आप अपनी प्रतिभा को यहाँ पर दिखा सकते हैं किस प्रकार से। और सबसे बड़ी बात ये कि इस प्रतियोगिता के माध्यम से जो लॉकडाउन है वो भी जरा सा भी प्रभावित नहीं होगा, क्योंकि इस प्रतियोगिता में जो भी व्यक्ति भाग लेगा, जो भी प्रतिभागी इसमें हिस्सा लेता है, तो उसको अपने घर में रहकर ही ईमेल या व्हाट्सएप के माध्यम से विलियम शेक्सपियर या उसके नाटकों पर आधारित तस्वीर बनाकर फ़ोटो के रूप में भेजनी है। तो दोस्तों क्या करना है, ड्राइंग कंपटीशन में तो आपको विलियम शेक्सपियर की या तो विलियम शेक्सपियर की ही तस्वीर या फिर विलियम शेक्सपियर के नाटकों, उनकी कहानी और उनकी कविताओं से जुड़ी हुई जो भी आप तस्वीर बना सकते हैं उनकी थीम पर, वो आपको बना के भेजनी है। दोस्तों जो भी थीम आपकी अच्छी लगेगी, जो सेलेक्ट की जाएगी, फर्स्ट सेकंड थर्ड ही नहीं, इसके अलावा जो थीम और भी अच्छी होंगी तो उनको मेरे फेसबुक पेज और यूट्यूब पर भी मैं एज ए प्रोफाइल और थंबनेल भी उनका यूज़ करूँगा आपके नाम के साथ। और इतना ही नहीं, इसमें प्राइजेस भी हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि दूसरी प्रतियोगिता के बारे में। इसके साथ-साथ कविता प्रतियोगिता का भी आयोजन किया जा रहा है। इसमें क्या करना होगा प्रतिभागियों को, विलियम शेक्सपियर के व्यक्तित्व या जीवन के ऊपर इंग्लिश लैंग्वेज में, जो अंग्रेजी भाषा है उसमें कविता अपने नाम और ईमेल एड्रेस के साथ फ़ोटो के रूप में। ये चीज़ ध्यान रखनी है कि शेक्सपियर से अलग टॉपिक ना हो कविता का, और शेक्सपियर से अलग टॉपिक ना हो आपकी जो आपने स्केच बनाया है, कोई पिक्चर बनाई है तो वो उससे अलग टॉपिक नहीं होना चाहिए। तो ये जो है इंग्लिश में आपको इस एड्रेस पर सेंड करनी है 20 अप्रैल 2020 से 25 अप्रैल 2020 के बीच में। इस बात पर गौर करना कि ये जो तारीख है ये निश्चित है कि 20 से लेके 25 के बीच में उनका जो death and birth birth and death anniversary है वो 23 तारीख की है, लेकिन मैंने आपको समय दिया है 20 से 25 का। इस बीच में आप अपनी जो पोएम्स हैं या फिर जो आपने पिक्चर्स बनाई हैं वो भेज सकते हैं। इसके बाद 25 अप्रैल के बाद आपकी जो विषय वस्तु है, जो कंटेंट्स हैं वो एक्सेप्टेड नहीं होंगे। आपको भेजना कहाँ है दोस्तों, तो मैं बता देता हूँ, आपको इस एड्रेस पर भेजना है। जो ईमेल एड्रेस है sachin dot G S W M at the rate Gmail dot com, इस पर आपको ईमेल कर देना है। और WhatsApp nine seven five six zero double five two double five. और एक चीज़ और दोस्तों, जो भी आप ये फ़ोटो भेज रहे हैं तो इनको प्रॉपर्ली क्रॉप करके भेजें या स्कैन करके भेजें। स्कैन के, के लिए अगर आप सभी के फ़ोन में स्कैन की सुविधा होती है तो, और नहीं तो आप स्कैन ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, उससे कर सकते हैं। और अगर आपके घर में कंप्यूटर है तो आप उसके माध्यम से भी स्कैन कर सकते हैं। बाहर निकलने की कोई आवश्यकता नहीं है, घर पर रहें, सुरक्षित रहें।
और इसके अलावा दोस्तों, अब मैं आपको बता देता हूँ, जो भी पार्टिसिपेंट्स इसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं उनको Dr.SGoswamiclasses यूट्यूब चैनल की तरफ से ऑनलाइन सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किए कराए जाएंगे। और इसके अलावा प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय, जो फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड जो आएंगे कैंडिडेट्स, दोनों प्रतियोगिता में अलग-अलग छांटे जाएंगे। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड ड्राइंग में अलग और इसके अलावा जो पोएम कंपटीशन है उसमें अलग छा-, छांटे जाएंगे। तो उनको क्या होगा, जो फर्स्ट सेकंड थर्ड आएंगे उनको सर्टिफिकेट तो प्रोवाइड किया ही जाएगा, उसके साथ-साथ एक विशेष पुरस्कार से भी लॉकडाउन के बाद सम्मानित किया जाएगा। अगर वो किसी कारण नहीं आ पाएंगे तो को भी, तो भी कोई बात नहीं है, वो उनके एड्रेस पर कुरियर करा दिया जाएगा जो उनका पुरस्कार होगा। तो दोस्तों, मैं ये चाहता हूँ कि आप इस प्रतियोगिता में ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा लें और लोगों को अवेयर करें शेक्सपियर जैसी एक महान व्यक्तित्व के बारे में, उस व्यक्ति के बारे में जिसने वास्तव में अंग्रेजी साहित्य के इतिहास में अपना लोहा मनवा दिया। तो ऐसे व्यक्ति के बारे में आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताएं और इतना ही नहीं, इसमें पार्टिसिपेट कीजिए, क्योंकि आपका जो लॉकडाउन का जो पीरियड है ये भी आपका अच्छी तरह से पास हो जाएगा और इसमें साथ ही साथ आपको अपनी प्रतिभा को भी दिखाने का मौका मिल रहा है। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें, कमेंट करें और प्लीज़ अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें and do not forget to press the bell icon to get the regular updates. Thank you very much. Your Dr.SGoswami.